नमस्कार, देख रहे हैं आज का खास jyotish zara hatke. मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. केतु भी अपना घर बदला है। केतु कन्या में आ गए हैं तुला राशि से। केतु का असर राहु के साथ बना रहता है। केतु सात वर्ष जिसकी दशा है और जो मंगल के जैसा फल देता है। यह केतु सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक के ऊपर क्या असर डालेगा, आइए जानते हैं। सिंह राशि वालों के द्वितीय भाव में केतु का आना वाणी से संबंधित कुछ उतार चढ़ाव देगा। अगर आपकी कुंडली में केतु योग कारक हैं, अर्थात आपके लग्न लग्नेश, भाग्य भाग्येश या केंद्र के स्वामी के साथ हैं, तो परिवार में सुख समृद्धि आदि की वृद्धि कर सकता है। कुटुंब में नन्हे मेहमान का आगमन हो सकता है। किसी की शादी अगर अभी तक नहीं तय हुई थी तो उसकी शादी तय हो सकती है। अगर केतु आपकी लग्न कुंडली में अकारक हैं तो आपके परिवार में किसी का देहावसान, आर्थिक क्षति और चोट चपेट की संभावना 18 महीने बनी रहने की स्थिति है। कन्या राशि, आपकी ही राशि में केतु का आगमन हुआ है। तृतीयेश मंगल की तरह केतु का प्रभाव होता है। ऐसी स्थिति में आपको बहुत सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। आपके दिमाग को दिग्भ्रमित करेंगे ये, आप सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। कन्या राशि वालों के लिए निर्णय लेने की क्षमता में कमी आएगी। दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव देंगे ये। साझेदारी के बिजनेस में कई प्रकार से मुश्किलें आ सकती हैं। अकस्मात किसी इस प्रकार की स्थिति में आप आएंगे जहां से आपको बाद में पछताना पड़ेगा कि आपने ऐसा निर्णय क्यों ले लिया, यह तो आपके लिए घातक सिद्ध हो रहा है। कन्या राशि वालों के लिए यात्रा की जो स्थिति थी उसमें भी कुछ मुश्किलें आएंगी। जैसे आप बहुत सारे हमारे ऐसे दर्शक होंगे जो यात्राओं के द्वारा कुछ खास काम करते होंगे, उनके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। सावधानी बरतने की आवश्यकता है। तुला राशि वालों के द्वादश स्थान में केतु का आना बहुत शुभ होगा। विदेश से विशेष लाभ मिलेगा। मन अध्यात्म में लगेगा, वैराग्य की तरफ जाएगा। कुटुंब में जो विवाद चल रहे थे उससे मुक्ति मिलेगी। घर में खुशहाली और शांति की संभावना प्रबल होगी। तुला वालों के लिए कुछ परिस्थितियां इस प्रकार की भी आ सकती हैं कि आपका जो रुका हुआ धन था, जो गुप्त दुश्मनों के पास आपकी फंसी हुई पूंजी थी, वो बाहर आ जाएगी। कोर्ट कचहरी के जो मसले चल रहे थे, जो इधर उधर की बातें आपको परेशान करती थी, उनसे भी आपको मुक्ति के रास्ते खुलेंगे। वृश्चिकराशि, आपके लाभ स्थान पर केतु आए हैं। लाभ के मार्ग बढ़ेंगे अगर आपके धन की स्थिति केतु से संबंध रखती होगी तो आप मान करके चलें कि आपके लिए धन के रास्ते खूब खोलेंगे। प्रेम संबंधों में वृद्धि होगी, आंतरिक रिश्ते प्रगाढ़ होंगे, मजबूत होंगे, क्योंकि पंचम से सप्तम है। संतान के ऊपर गर्व होगा। हालांकि संतान को लेकर के कुछ चिंताएं बढ़ेंगी, क्योंकि पंचम में राहु अपना कांड तो करेंगे ही, लेकिन केतु उत्तम स्थिति में रहेंगे। आप सबके लिए आय के साधन बनेंगे, लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, वाहन का सुख मिलेगा, मकान का सुख मिलेगा। केतु आपके लिए बहुत कुछ सकारात्मक परिणाम दिखाएंगे। केतु के प्रभाव के चलते आपके स्वास्थ्य में जो हानि थी वह दूर हो जाएगी। हालांकि पेट आदि की दिक्कतें हो सकती हैं, पेचिस, आंव, लूज मोशन, ये सब चीज़ें इनके कारक केतु होते हैं। ये सब दोष बढ़ सकता है क्योंकि पंचम भाव उदर का होता है, जहां ऑलरेडी राहु बैठा हुआ है। एक्चुअली देखा जाए तो राहु के मतलब ये पिछलग्गू हैं, ये तू डाल डाल तो मैं पात पात, आगे आगे राहु पीछे पीछे केतु, यही स्थिति है। वो मुख है तो ये पूंछ है, जहां मुंह जा रहा है वहां पूंछ भी जा रहा है, लपलपाता हुआ। तो ये सब केतु के प्रभाव के चलते हैं। क्या उपाय करना है सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक वालों के लिए? केतु स्ट्रीट डॉग के साथ कनेक्ट होता है, तो स्ट्रीट डॉग को आप दूध आदि का जरूर दान करें, यह आपके लिए शुभ और सकारात्मक होगा। बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। एक बार पुनः आग्रह करते हैं कि एस्ट्रोलक्ष्मी हमारी, हमारा जो नया स्टार्टअप है इसको ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। आप लोगों से प्रार्थना है, क्योंकि बहुत जल्दी यहाँ पर कुछ बड़ा और अच्छा पाएंगे आप। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।